हेलो दोस्तों आज मैं अपनी कुछ सब्सक्राइबर बहनों के डिमांड पर इस ब्लॉज को बटम पट्टी वाला बना रही हूं जिसमें की पीछे बिल्कुल प्लेन रहेगा डिजाइन रहेगा लेकिन ये चीज पीछे नहीं रहेगा और आगे में इस स्थान पर बटम पट जाएगा और इसे बनाने के लिए हम इसमें पचासी फंदे ले चुके हैं जो कि हम इसे चार बार में देखे एक तो तीन चार चार धागों को एक तरफ किये हैं और यह एक तरफ किये हैं करते हुए हम यहां पे फंदा सलाई पे चढ़ा चुके हैं अब फंदा सलाई पे च इस बॉर्डर को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक उल्टा और एक सीधा का बॉर्डर बुन लेंगे. ये एक सीधा, एक उल्टा. इसमें हम दो कलर मिक्स करके बनाएंगे, क्योंकि हमारी कुछ बहने थी जो दो कलर में इसे बनाना चाहती है. इस तरह से एक उल्टा, एक सीधा फंदा लेकर हम एक लाइन बुनेंगे और उल्टा तरफ से फिर एक लाइन बुनेंगे. जब हम फिर से तिसरा लाइन में आएंगे तो हम इस बॉर्डर का ये जो डिजाइन है, ये डिजाइन को हम बनाना शुरू करेंगे. इसे हम 11 नंबर का सलाई से बून रहे हैं और ये उन है थ्रिपलाई का तो जब ये उल्टा तरब से भी हम पूरा उल्टा बून लेंगे इसके बाद देखें मैं आगे क्या करना है अब हम ये अगले लाइन में जब हम ये फंदा को उतारे थें ये फंदा उतारे थें ये फंदा यानि कि देखें ये फंदा हम इस तरह से उतारे थें ये फंदा को हम बिना बुने हुए उतारे थे इस फंदा को बुने थे तो अब जब हम इस लाइन में आएंगे तो हमें ये फंदा गर आप उतारती हैं तो उतार लें इस तरह से इसके बाद ये फंदा जो हम बिना बुने हुए उतारे थे उस फंदे को हम बुन लेंगे और जो फंदा हम बुने थे उसे उतार लेंगे और जो नहीं बुने थे उसे हम बुन लेंगे पस इसमें इसी चीज को ध्यान में रखना है कि जब हम अगला लाइन पर आएंगे तो जो फंदा हम भूण चुके हैं उससे हम उतारेंगे और जो फंदा हम नहीं भूने हैं उसे भूनेंगे इस तरह से हम इस लाइन को भी complete करेंगे उसके बाद जब हम उल्टा तरब से आएंगे तो पुरा उल्टा बुनकर complete कर लेंगे फिर जब हम अगली बार आएंगे यहाँ पे तो हमें फिर देखिए यहाँ पे यह फंदा हम उतार लेंगे और यह फंदा चुकि पहला फंदा हम उतारते हैं इसलिए उतारेंगे और second number का जो फंदा है इसे हम बिना बूने हुए उतार लेंगे और third number का जो फंदा है इसे हम बून लेंगे फिर fourth number को उतारेंगे, fifth को बूनेंगे, six को उतारेंगे, seventh को बूनेंगे इस तरह से बूनते हुए हम जितनी दूरी तक आपको border चाहिए इतना चोड़ा चाहते हैं, जितना चोड़ा भी चाहिए आप उतना दूर तक border complete कर लें इस तरह से हम इतना border complete कर चुके हैं, अगर इसे आप line में गिनेंगे तो आपका होगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, तर्श, ग्यारा, बारा यानि 24 line ये फंदा चड़ाने के बाद, एक उल्टा, एक सिधा बूनने के बाद 24 line बने हैं, बना हुआ है अगर आप उसे भी गिनिएगा तो 26 line हो जाएगा इसके बाद हम 26 line हो बून चुके हैं, अब हमें यहाँ पर इसी design को जैसा कि आपने demand किया है, इसी design को बनाना है तो इस design को अगर आप चाहती है कि यह चीज इस तरह से आए, यानि अगर चाहती है आप यह चीज इसी तरह से आए, तो फिर आप यहाँ पर से शुरू कर लें, यह यानि कि यह border बन जाने के बाद, यहाँ फंदे को गिरा कर हम बन कर लेंगे पूरा, इसके बाद फिर यह अलग से सुरू करेंगे, अलग से सुरू करने के बाद में, यहाँ पर यह चीज नहीं देना है हमें, यह इसे ठीक इसी तरीके से बनाते हुए, यहाँ तक बनाएंगे हम यहाँ तक, इसके बाद इसे कम नहीं करना है फंदे को, सीधे हम बनाते हुए चले जाएंगे, यहा ना दो कलर से तो आएए देखते हैं कैसे बनता है इसके लिए हम सबसे पहले एक फंदा उतार लेंगे एक दो दो फंदा बुन लिए जैसा कि इस डिजायन में था दो फंदा हम एक फंदा उतार लेंगे और एक फंदा हम बुन लेंगे फंदे को फिर अपनी ओर करेंगे और एक दो फंदा उल्टा बुनेंगे फिर फंदे को नीचे की ओर करेंगे एक फंदा सीधा बुनेंगे फिर फंदे को अपनी ओर करेंगे दो फंदा उल्टा बुनें फिर हम एक सीधा यानि एक सीधा और दू उल्टा से हम इस लाइन को कम्प्लिट कर लेंगे एक सीधा बुनना है और दू उल्टा बुनना है अब हमें उल्टा तरब से दिखे ध्यान देना है उल्टा तरब से जो फंदा सीधा दिख रहा है उसे हम सीधा बुनेंगे एक फंदा उतारेंगे ये फंदा सीधा बुना हुआ है इसे हम सीधा बुनेंगे फंदे को अपनी ओर करेंगे एक फंदा उल्टा बुना हुआ है यानि कि सीधे तरब से हम एक फंदा सीधा बुने थे और दो उल्टा बुने थे तो उल्टा तरब से एक फंदा उल्टा और दो फंदा सीधा एक दो एक फंदा उल्टा दो फंदा सीधा जिस स्थान पे सीधा फंदा बुना हुआ है उस वहाँ पे हम सीधा बुनेंगे जहाँ पे उल्टा है वहाँ पे हम उल्टा बुनेंगे इस चीज को धियान में रखते हुए हम बनाएंगे इस तरह से देखे यहाँ पे एक दो तीन तीन लाइन यानि यहाँ हम सीधा बुने हुए है और उल्टा तरफ से दो उल्टा यह सीधे तरफ से बतला रहे हैं अब आगे हमें यहाँ पे क्या करना है आगे पहला फंदा उतार लेंगे दूसरा फंदा को हम बुन लेंगे क्यों यह शुरुवात का है, इसलिए यहाँ पर हम डिजाइन नहीं बनाएंगे, फंदे को अपनी ओर करेंगे, और यह जो दो फंदा उल्टा है, इसे हम उल्टा बूनेंगे, एक, दो, फंदे को नीचे की ओर करेंगे, अब यहाँ पर जो सीधा आप देख रहेंगे, फंदा, यह सीधा जो गया हुआ है, सीधा में हम एक, दो, तीन, तीसरा जो है, यहाँ पर हम सलाई को डालेंगे, और फंदे को इस तरह से निकालेंगे, हमें यहाँ से नहीं बिनना है, एक, दो, तीन, यहाँ से हमें डालकर इसे फंदे को इस तरह निकालना है, फिर इसे हम गिरा दें और दो फंदा उल्टा बून लेंगे फिर फंदे को नीचे की और करेंगे और एक दो तीन तीसरा में हम इस तरह से डालेंगे और फंदे को निकाल लेंगे फिर इसे गिरा देंगे फंदे को अपनी और करेंगे दो उल्टा बूनेंगे इस तरह से बूनते हुए हम इस डिजा उस अनुसार लमबाई बना ले किसी भी बेवलोच से आपना अपने एग was on जब ये सलाई हम complete कर लेंगे तो फिर से हम उल्टा से तरफ से उसी तरह बूनेंगे सीधा में सीधा और उल्टा में उल्टा बूनेंगे ये जब तीन हो जाएगा complete तो फिर से हम इसी तरह design को बनाएंगे अगर आपको इस पर design नहीं समझ में आता है तो design का link हम description box में डाल दे में आप उसे देख कर भी बना सकती है तो है तो है 6 कि पंटे नीचे करेंगे एक दो तीन तीसरा जो है चोटी देख रहे हैं यहां पहर हम सलाई डालेंगे फंडे को लेकर इस तरह से निकालेंगे फिर इस फंडे को हम गिरा पने कौने और अपनी और और फंदे कूने और फंदे क्वें के लाट थी फंदे कगर और फिर आज इसी तरह बनाएंगे तू यह तीन सलले बनने के बाद इसnhप फूल को फ्रते एख बार बनाते chain गजा उसके जालि जहाई है तो एक इंच का यह जाल का यह जाल आन Allen । टो एक इंच तो यह जाली बनाहूए है इसको हम फिर इसमें बनाए पिर इसमें बनाए हैं, बराबर बराबर भावों में हम सबों को बाटते हुए बनाए हैं, अब हम इसे इतना दूरी तक बना चुके हैं, अभी हमें ये साड़े साथ इंच टोटल कम्प्लिट करना है, यहां से लेकि यहां तक का लंबाई, साड़े साथ इंच हमें कम्प्लि जब हमट्दर जो भाग गते ही प्रफर सकते हैं तो दिटे, OH tomorrow में हम 4जों से रखे यहाँ से फ। 3-5 नंबाई यहां उनक्ति यहां, तक का शाओंगो गॉत प्रेज शाप से तक दो 3-5-5 नंच को रहें साथ इंच रखने के बाद में अब हम यहाँ पे फंदा देखिए यहाँ पे बीच में हम फंदा डालेंगे यानि की गले का गले पर जो यह इस तरह गले का जो बॉर्डर है यह बॉर्डर हम बनाएंगे लेकिन बॉर्डर हमारा यहाँ पे चौक खुट रहेगा तो इसके लिए क्या करेंगे हम इधर side में देखे कितना फंदा हम छोड़े हुए है 5, 10, 15, 20, 25 25 फंदा हम छोड़ देंगे side में हम 25 फंदा इस स्थान पर छोड़ दिये और इधर भी हम 25 फंदा छोड़ देंगे 25 फंदा छोड़ने के बाद जो यह बीच का जो रहेगा आपका यहाँ पर फंदा यह बीच का फंदा में हम इस बॉर्डर को सुरू करेंगे इस बॉर्डर को सुरू करेंगे हम और यह बॉर्डर आपको चलाएगा side का इस side में जो बॉर्डर पड़ा हुआ है ये भी साथ में भूनाते चुँए चलाएगा इस सैड में भी और यहां बीच में एक साथ हम गले का पुरा बॉर्डर को भूनते हुए चले जाएंगे तो इसके लिए हम इधर जितना भी फंदा छोड़े कितना जो फंदा हम इधर छोड़े हुए हैं उसी फंदे को उतना ही फंदा हम इधर भी छोड़ेंगे और यहां से हम यह बॉर्डर हम यहां पे देना शुरू करेंगे तो इसके लिए फंदे को अपनी ओर कर लेंगे पहला हम इस तरह से बून लेंगे पहला फंदा जो रहेगा उसे हम बून लेंगे अब दूसरा उतारेंगे, तीसरा फंदा बूनेंगे फिर अगला उतारेंगे, उसके बाद का हम बूनेंगे जो बॉडर हम वहाँ पे डाले हुए हैं उसी बॉडर को हमें यहां पे भी डालना है अगर आप लंबाई इसमें 0.3000 रखेंगी ज्यादा लंबा चाहती है तो 7.5 इंची लंबाई रख ले और अगर आप मेडियम चाहती है तो 7 इंची लंबाई रख सकती है ये आप पे डिपेंट करता है आप बलॉज की लंबाई कितना रखना चाहते है एक और हम बुनेंगे तो यहां इधर जितना फंदा इधर रखे हुए हम उतना ही फंदा इधर रखे हुए है बीच का फंदा में जो है तो हम बॉडर का डिजाइन डाले हुए है अब फिर फंदे को हम नीचे की ओर कर लेंगे और जो ये design भून रहे हैं इसी design को हम भूनते चले जाएंगे फंदा भी उपर ही रखेंगे क्योंकि ये भी दो हमें उल्टा भूनना है दो उल्टा, एक सीधा, दो उल्टा, एक सीधा इस तरह से भून कर हम इसे complete कर लेंगे क्योंकि लेंगे जाएंगे यह पूरा कम्प्लीट हो जाने के बाद में हम पलट लेंगे सबसे पहले इस बात को हमें देखना है कि यहां पर हमें कितना और बुणना है कितना सलाई और इस कलर के उन से बुणना है एक और हम बुन लेंगे एक लाइन हम बुन लेते हैं डिजाइन तो हमें जो बॉर्डर डालेंगे वो हम इसी कलर से बनाएंगे बुन लेते हैं पचीस फंदे हम इस साइड में रखे हुए थे एक बार और फिर से हम बुन लेते हैं तीन तो पाच पचीस फंदे हम रखे हुए थे तो यहाँ भी हम पचीस फंदे बुन लेंगे तीन पाच दस पंदरह बीस पचीस पचीस फंदे बुनने के बाद में बॉर्डर जब हम उल्टा तरब से आएंगे तो उल्टा ही बुनेंगे बाकी फंदो को हम बीच का जो है बॉर्डर का उससे हम उल्टा बुन लेंगे क्या है और बॉर्डर करे हम पंदो के आएंगे प्याँ प्रूब का उसे पाँ है आएंगे झाल झाल अब देखिए अब यहाँ पे 25 फंदा बच किया हमारे पास तो 25 फंदा को बुनने के लिए हम फंदे को नीचे की और करेंगे और जो डिजाइन हम बुन रहे हैं उसी डिजाइन को बुनते हुए इस लाइन को पुरा हम कम्प्लिट कर लेंगे अब देखिए अब इस लाइन में हम पुन कर कम्प्लिट किये अब हम इस तरफ आते हैं सीधा तरफ से जो कि हमें एक लाइन मात्र सीधा पुनना है इसके बाद फिर हमें उल्टा कलर यानी की चेंज कर देना है तो यहाँ पे हम यह तो हो गया तीन चार फिर हम इसे यहाँ से निकालेंगे एक दो तीन तीन के बाद यहाँ तीसरे अस्थान पे डालके यह पाँच हो गया छे साथे आठ्ध्र नौ Sver चौए बल्टर सुल के आप्ड़। 18, 29, 20, 21, 22, 23, 24 और ये रहा 25 अब यहाँ पे हमारा ये डिजाइन यहाँ पे खतम होता है अब यहाँ से बॉर्डर सुरू हो जाएगा तो यहाँ पे हम बॉर्डर सुरू करते हुए बुनेंगे पहला फंदा उतार लेंगे क्योंकि हम पहला फंदा को फीछले लाइन में बुने हुए थे इसलिए पहला फंदा उतार लेंगे दूसरा फंदा को हम बुनेंगे पहला फिर उतार लेंगे दुसरा बुनेंगे इस तरह से हम ये इस कलर का लाश्ट लाइन कम्प्लिट कर लेंगे यह हो गया पचीस अब फिर हम फंदे को नीचे की और ले जाएंगे और ये डिजाइन बुरना सुरू करेंगे लेकिन अभी इस वक्त हमारा यहां पर फंदा उपर की और रहेगा और डिजाइन बुरनेंगे झाल बुरनेंगे बीस बीस फंदा हो गया इकईस बाइस तेस ये रहा चूबिस और ये रहा पचीस ये पचीस फंदा हो गया यानि हम बीच में देखे बॉर्डर यहां पर निकाले हैं इस साइड में एक कंदा इधर दुसरा कंदा अब हम इसे पलट लेंगे पलटने के बाद हमें यहां पर ब्लैक कलर का उन लगाना है ब्लैक कलर का उन को हम लगाएंगे इस तरह से दो एक उल्टा दो सीधा अब साथ में हमें इस कलर के उन को इस तरफ ले जाना है तो ये ले जाने के लिए हम क्या करेंगे उल्टा जब हम बुनेंगे तो इसे हम इस तरफ करेंगे और इसे हम इस तरह से बुन लेंगे देखिए ये चीज यहां से यहां तक आ गया आपको धागा काटना नहीं पड़ेगा अगर आप नहीं चाती है तो दूसरा धागा आप लगा सकती है यहां पर फिर से हम एक बार करेंगे इसे यह हो गया अब हमें ध्यान देना है कि बार्डर कहां से शुरू है क्योंकि अब हमें बार्डर उस कलर के उन से बुनना है देखिए यहां तक लिए आए हम अब इसे हमें यह तो चुकि यह डिजाइन के अंतरगत बिन रहे हैं जो हम दो कलर का धागा उन मिलाते हुए तो यहां दूसरा कलर को हम जोड दिये लेकिन यहां पे जो हम बार्डर बिन रहे हैं वो बार्डर हम इसी कलर से बूनेंगे तो इस कलर से बूनने के लिए यहां तक हम उनको लिया आए हैं आगे हम बूनाई जारी रखेंगे देखिए इस तरह से यहाँ पूरा उल्टा हमें बुनना है अब देखिए अब यहाँ से हमें फिर से ब्लैक कलर का एक और उनको लगाना पड़ेगा चुकि हम यहाँ पे डिजाइन चेंज केत लगाए हुए तो हमें इस चगह पे भी लगाना होगा तो सबसे पहले हम यहाँ पे भी एक उन लगा लेंगे अब यहाँ पे उनको जोड देने के बाद में आगे हम बुनते चले जाएंगे देखिए इस तरह से दो उल्टा, दो सीधा, एक उल्टा, फिर से दो सीधा, एक उल्टा जब इस लाइन को हम कम्प्लीट कर लेंगे तब फिर हम बाह घटाना शुरू करेंगे दोनों साइट से हम घटाते चले जाएंगे आप जैसा आगे पला में घटाएंगे उसी तरह आपको पीछे में भी घटाना पड़ेगा बाह में अगर आप आगे पला में 5-3-2-1 घटा रही हैं यानि कि जब हम बड़ा साइज का भलाज बनाते हैं तो 5-3-2-1 इस क्रम में हम उसे घटाते हैं अगर आप कुछ छोटा बना रही हैं तो 4-3-2-1 भी कर सकती हैं आप तो इसमें हम करेंगे 4-3-2-1 तो अब देखिए अब यहाँ पे यह लंबाई कम्प्लिट हो गिया है गला हम यहाँ पे 2 बारब भून चुके है यहाँ चार लेन यहाँ गला भून चुके हैं यह लंबाई यहां से यहां तक कम्प्लिट हो चुका है अगर आप इंच से ना पेंगी तो यहां से यहां तक आपका 7.5-7 इंच हो जाएगा अब हम यहाँ पे घटाना सुरू करेंगे तो जैसाथ की हम बतना आएं कि हम इसमें 4, 3, 2, 1 इस क्रम में घटाएंगे 1, 2, 3, 4 4 घटा चुके हैं अब हम इसे बूनते चले जाएंगे अब जब हम गले के पास पहुँचेंगे तो बॉर्डर वहाँ पे हम पून लेंगे यह हो गया अब हम यहाँ पे गले बूनेंगे गला का जो बुनाई हम कर रहे थे बॉर्डर उसी बॉर्डर को बुनेंगे उसके लिए हम एक सीधा बुन लिए अब देखिए अब हमें इसे उतारना है और इसे बुनना है उतारना है बुनना है इस तरह से इस लाइन को भी complete करेंगे border हमें जितना चोड़ा आप देना चाहते हैं border उतना आप दे सकते हैं तो border हम कुछ दूर और बनाएंगे इसके बाद border को हम बंद करना शुरू कर देंगे इस तरह से बुनते हुए हम यहां से यहां लाएंगे फिर इसे हम घटाएंगे 4 फिर सबसे पहले हम यहां से यहां तक लाएंगे चार घटाएंगे, चार घटाने के बाद में इसे बूनते चले जाएंगे, क्योंकि अब यह हमारा बॉर्डर इतना दूरी और बनेगा, बॉर्डर का लंबाई कुछ दूर और होगा, तो हम बॉर्डर को बूनते चले जाएंगे, अब फिर जब हम इधर से इस तरफ आएंग जब यह border भून के तयार हो जाएगा इतना दूर तक भून लेंगे जब हम, तो हमें इसे दो भाग में भूनना पड़ेगा, एक साइट से यहां चार घटा चुके हैं, इस चगह पे भी चार घटा चुके हैं, सबसे पहले यहां पे चार घटा आते हुए हम इधर भूनते हु यहां पर मतलब दोनों मिल जा है आपस में तो देखिए उसके लिए हम क्या करेंगे यह फंदा इस तरह से इसü कलर के उसके हमें बुनना है सबसे पहले तो बलेक वाला को आगे कर लेंगे अपनी यόर कर लेंगे इसके बाद फिर सबसे पहले एक बलेक हम फिर हम दूसरा इसे एक इस कलर से दूसरा हम इस कलर से बुनेंगे इसके बाद फिर उल्टा इधर तो उल्टा ही हमें बुनना है तो उल्टा बुनते चले जाएंगे तो इस तरह से जब आप इसे बूनेंगी, जब हम अगला सलाई प्याएंगे तो इसे अलग-अलग हमें बूलना होगा, तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे ज्वाइंट नजराएगा, यहाँ पे आपको गड़ा नहीं नजराएगा, तो इस तरह से हम दोनों तरफ मिलाते हु इसे बूनते चले जाएंगे अब देखिए, अब हम फिर से इस जगह पे पहुँच गए, जहाँ हमें दोनों को मिलाते हुए बूनना है, तो इसके लिए हमें दोनों फंदों को एक साथ हम ले लेंगे, सबसे पहले हम इस कलर से हटा लेंगे, निकाल लेंगे बना कर, फिर इसे हम टाइट करेंगे, और दुद्वारा में हम फिर इस से एक बार इस तरह बुन लेंगे, इसके बाद फिर हमें प्लेक में जो हम डिजाइन डाले हुए, उस डिजाइन को बनाते हुए, इस लाइन को कम्प्लीट कर लेंगे, तो अब हमें इस तरह से बुनते हुए जाना है, यहाँ पर आप परतेक उल्टा तरप से, आप धियान रखें और इस तरह से दोनों साइड में कर लें, इसके बाद हमें अब इस बार जब हम आएंगे इधर, तो हमारा हो जाएगा यहाँ तीन, दो एक, यानि तीन इस बार हम घटाएंगे यहाँ पर, फिर बुनते चले जाएंगे, इस तरह भी तीन घटाएंगे, तो यहाँ पर जब तक हमें बार्डर का जितना चोड़ाई हमें चाहिए, वो चोड़ाई जब तक हमें नहीं मिल जाता है, तब तक हम इसी तरह से बुनते हुए चले जाएंगे, यानि अभी हमें और border में कुछ line और हमें बुढ़ना बाकी है, जब border complete हो जाएगा इसके बाद फिर हम border धागा को यहाँ पर हटा लेंगे, और इस side का अलग बुणेंगे और इस side का अलग बुणेंगे, अब यहाँ पे जितना हमें चोड़ाई बॉर्डर में चाहिए था उतना हम बुन चुके हैं यानि कि हमें बुनना था एक, दो, तीन, चार, चार लाइन बुन चुके हम यानि कि चार ये लाइनिंग हम गिन रहे हैं जो टीजाइन में हम डाले हुए हैं इसे गिंद रहे हैं अब हमें यहाँ पे फंदों को बीच में बंद करना है इस साइड में कुछ फंदा रख लेना है छे फंदा साथ फंदा जैसा और इस साइड में रख लेना है और फिर इसके बाद दोनों भाग को अलग अलग हमें साथ फंदो को हम रखते हैं अगर आप चाहते हैं और यहां पर रखना तो आप रख सकती हैं तो साथ फंदो को हम रखें अगर आप 8 भी रख सकती हैं 11 भी रख सकती हैं इसके बाद हम सारे फंदो को बंद करेंगे यहां पर ध्यान दें इस तरह से हम बंद करेंगे पीछे का जो है इसे हम आगे लाकर इस तरह गिरा देंगे फिर बूनेंगे एक फिर गिरा देंगे इस तरह से हम बाकी फंदों को बंद कर लेंगे साथ फंदा बॉर्डर का रखने के बाद कर दो है अब देखिए अब हमारे पास यहाँ साथ फंदा बच गया तीन तीन शेक साथ बीच का जो है ये ये चीज़ हम बंद कर दिये हैं ये गलाब बंद हो गया अब हम अगर आप चाहते हैं तो इस साइड में जिस तरीके से बीन रही है यहाँ पे आप उनको लगा करके बॉर्डर के कलर का उनको लगा करें दोनों एक साथ भी बून सकती हैं या चाहे तो आप पहले इस पल्ला को कम्पलीट कर लें फिर आप इस पल्ला को कम्पलीट करें तो यहां पर हमें कुछ नहीं करना ये जो border को हमें सीधा बुनते चले जाना है और अगर आप इसे तीर्चा, हलका तीर्चा करना चाहती है तो यहां से दो का एक करते हुए, एक दो, तीन लाइन बीच करते हुए, दो का एक करते हुए, दो तीन फंदों को आप बंद करते, तो यह हलका सा तीर्चा हो जाएगा, इस तरह से हम अब इसे बूनेंगे, देखिए, यहां पे जो बॉर्डर हम बून रहे थे, वो करेंगे अब हम ब्लैक कलर का उन से बूनेंगे फिर फंदे को नीचे और ये जो डिजाइन हम यानि की बून रहे हैं उस डिजाइन को हम बूनते चले जाएंगे तो इस तरह से हम सबसे पहले इस भाब को बून लेंगे डिजाइन डालते हुए डिजाइन और उनका कलर चेंज करते हुए इसे बून लेंगे उसके बाद हम इसे बून लेंगे इस तरह से देखिए हम इसे इस तरह तरीके से बना लेंगे यहाँ पे हम border डाले हुए है इसका border का यह लंबाई जैसे की इसमें गया हुआ है उसी तरह लंबाई यहाँ भी चलते चला जाएगा और यह यहाँ पे सिर्फ color change होते चला जाएगा यह जो color है यह दोनों पार्ट मिला करके दोनों color मिला करके बिंते हुए हम चले जाएगे यहाँ से लेकर उपर तक का लंबाई हम सारह 6 इंच रखेंगे तो total लंबाई हो जाएगा आपको सारह 14 इंच ब्लोज का अगर आप चाहती है इसमें छोटा करना यानि 14 इंच अगर आप चाहती है तो यहाँ का लंबाई को घटा दे आप लेकिन आपको यहाँ से लेकर उपर तक का लंबाई सारह 6 इंच देना होगा तो इस तरह से हम इस पार्ट को इस ब्लोज का पीछे पला को हम complete करेंगे इस तरफ भी बना लेंगे और इस तरफ भी बना लेंगे दोनों तरफ बना कर हम complete कर लेंगे उमीद करते हैं कि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा होगा अब अगले पार्ट में हम आपको अगले भाग में बताएंगे आपको कि यह चीज यह जो आगे पला में डाले हुए हैं वो हम किस तरह से यानि कि इसमें हम यहां पे सिधा सिधा डाले हुए हैं लेकिन जब हम आगे पला में बनाएंगे तो इस चीज को हम इस तरह से डालेंगे तो यह चीज हम आपको अगला यानि पार्ट तो में बताएंगे उमीद करते हैं कि आप लोगों को ये ब्लोच अच्छा लगा होगा अच्छा लगा तो लाइक करें, सेर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू